नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो मैं भी बहुत अच्छी हूँ और आज की जो वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो है multigrain atta की रेसिपी। और फ्रेंड्स, ये मैं आपके हेल्थ को कंसर्न में रखते हुए ये वीडियो मैंने आज की बनाई है। फ्रेंड्स, आपको तो पता है हमारे आसपास में रहने वाले ज्यादातर लोग ओवरवेट और हाई डायबिटीज से बहुत ज्यादा परेशान होते हैं। इवन हमारे फैमिली में ही कोई ना कोई ऐसा होता है। तो आज मैं जो आपको multigrain atta की रेसिपी शेयर करूंगी, अगर आप इसे बिल्कुल जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ रेशियो और उसमें मैंने क्या-क्या ग्रेन्स यूज किए हैं, तो अगर आप इसे ठीक इस तरह से इस आटे को बना के और एक महीने तक अगर आप यूज करेंगे तो ये आपकी वेट लॉस की जो प्रॉब्लम है उससे तो बहुत ज्यादा ओवरकम करेगा। मतलब विद इन वन मंथ अगर आप इसे खाते हैं तो ये आप टेन kg तक वेट को लूज कर सकते हैं। प्लस वन मंथ तक अगर आप इसका रेगुलर यूज करेंगे तो ये आपके डायबिटीज को भी बहुत ज्यादा रिड्यूस करने में हेल्प करेगा। लेकिन फ्रेंड्स, इसका जो डोज है वो जानना भी आपके लिए बहुत कंपलसरी है कि आपको इसे बिल्कुल भी पेट भरने के लिए नहीं खाना है, आपको बिल्कुल इसे एक रूटीन के साथ खाना है। मतलब मॉर्निंग में आप सिर्फ दो रोटियां खाएं। अगर आप टिफिन ले जाते हैं या फिर आप लंच के टाइम में दो रोटी लें और रात को डिनर के टाइम में, तो इसे हमें पेट भरने के लिए नहीं बल्कि स्वस्थ रहने के लिए खाना है। तो आपका डोज भी फिक्स होना चाहिए। तो विद इन वन मंथ आपको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा और आप देखेंगे कि आपकी और भी अगर कोई समस्या है like high blood pressure, indigestion, constipation, तो ये आपको सारे तरह की प्रॉब्लम में बहुत ज्यादा राहत दिलाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसके Ingredients.
तो फ्रेंड्स, इसमें मैंने यूज़ किया है गेहूं जो कि पाँच kg है, साथ में मैंने जौ लिया है, जौ तीन kg है, और मैंने यूज़ किया है मक्का, तीन kg मक्का है। यहाँ पे मैंने दो kg चने लिए हैं जो काले चने आते हैं, और मैंने यहाँ पे लिया है सोयाबीन की फली जो कि एक kg है, दो kg मैंने यहाँ पे ज्वार लिया है और दो kg ही मूंग लिया है। साथ में मैंने यहाँ पे Fingermillet ragi दो kg लिया है और मैंने बाजरा दो kg लिया है।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे गेहूं का रेशियो मैंने पाँच kg रखा है क्योंकि गेहूं जो है उसमें ग्लूटेन नाम का एक प्रोटीन पाया जाता है जो कि एक बहुत लसलसा सा पदार्थ होता है और ये जो होता है ये बाइंडिंग में मदद करता है। तो थोड़ा सा इसका रेशियो बाकी चीजों से अधिक होगा, तो ये जो है ये लोई बनाने में और रोटी बनाने में मदद करेगा। फ्रेंड्स, तो यहाँ पे मैंने जो दूसरा ग्रेन यूज किया है वो है जई, या फिर हम इसे oats या फिर जौ भी बोलते हैं। फ्रेंड्स, इसे मैंने वेट में तीन kg रखा है। ये पूरी तरह से ग्लूटेन फ्री होता है
और इसीलिए मैंने इसका रेशियो कम किया है। लेकिन ये फाइबर रिच होता है, इसलिए डाइजेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है और डाइजेशन प्रॉपर होगी तो डेफिनेटली हमारा वेट लॉस भी जल्दी होगा। फ्रेंड्स, तो यहाँ पे तीसरा जो ग्रेन मैंने यूज किया है वो है मक्का और यहाँ पे मक्के का रेशियो मैंने 3 kg रखा है। फ्रेंड्स, मक्का जो होता है वो प्रोटीन से भरपूर होता है, साथ ही फाइबर से भरपूर होता है और जो आटे का टेस्ट होता है वो भी बढ़ा देता है। थोड़ा बहुत इसमें ग्लूटान पाया जाता है जो कि इसकी बाइंडिंग को इन्हेंस करेगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे अगला जो ग्रेन है वो मैंने चना यूज किया है। चना की सबसे बड़ी खासियत है कि एक लेग्यूमिनस प्लांट है, हाई प्रोटीन और हाई फाइबर कंटेंट होता है, तो डाइजेशन में बहुत ज़्यादा मदद करता है, कॉन्स्टिपेशन से दूर रखता है। अगला ग्रेन मैंने सोयाबीन यूज़ किया है जो कि रेशियो में 1 kg है। बिल्कुल ग्लूटेन फ्री होता है तो बाइंडिंग को बहुत ज़्यादा रिड्यूस कर देगा, इसलिए मैंने इसका रेशियो कम रखा है। बाकी ये भी प्रोटीन रिच होता है और साथ में मेंटल बैलेंस को इन्हेंस करता है। अगला ग्रेन यहाँ पे ज्वार रखा है। ज्वार जो है वजन में 2 kg है, पूरी तरह से ग्लूटेन फ्री होता है, इसलिए मैंने इसका रेशियो यहाँ पे थोड़ा सा कम रखा है और प्लस फाइबर रिच होता है, लेकिन डाइजेशन में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। अगला ग्रेन यहाँ पे मूंग रखा है। प्रोटीन के साथ साथ आयरन, पोटेशियम, कैल्शियम और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में रिच होता है और यहाँ पे फाइबर्स भी बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, लेकिन ये ग्लूटेन फ्री होता है। हमारे Multigrain atta का आठवां सबसे इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट, जिसे कि हम रागी, Fingermillet या फिर मड़ुआ भी कहते हैं, ये डायबिटीज को सबसे ज़्यादा रिड्यूस करता है, वेट लॉस में भी सबसे ज़्यादा मदद करता है और सबसे इम्पॉर्टेंट कि ये हमारे हार्ट को हेल्दी रखता है, क्योंकि ये जो ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल है उसको बहुत ज़्यादा रिड्यूस करता है। तो सबसे ज़्यादा फायदे यहाँ पे रागी के होते हैं। अंत में मैंने यहाँ पे नौवां ग्रेन बाजरा रखा है जो कि वजन में 2 kg है। ये भी हमारे ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है, प्लस यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है, डाइजेशन को इन्हेंस करता है और यहाँ पे वेट को भी रिड्यूस करता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने जितने भी ग्रेन यूज़ किए हैं, हम डायरेक्टली दुकान से लाके उसका आटा बिल्कुल नहीं पिसवाएंगे। हम क्या करते हैं, सबसे पहले इन ग्रेन्स को अलग-अलग करके बिल्कुल सफाई से धुलते हैं। तो यहाँ पे देखिए, पहले मैं गेहूं धुल रही हूँ और जब भी आप इन ग्रेन्स को धुलें तो आप इस तरह के एक जालीदार छन्नी का इस्तेमाल करें, जिससे क्या होगा कि जो एक्स्ट्रा पानी होगा वो रिड्यूस हो जाएगा। यहाँ पे मैंने धूप में एक कपड़ा फैला दिया है और उसके ऊपर मैंने देखिए यहाँ पे गेहूं को फैला दिया है। तो गेहूं को आप अच्छे से पतले लेयर में फैलाएं और इसकी पहचान हम ऐसे करेंगे कि जब ये हमारे दांत से कटने लग जाए तब हमारा गेहूं हो जाता है। यहाँ पे मैंने जौ को ले लिया है। जौ को भी आप बिल्कुल सफाई से धुल लें, जालीदार छन्नी का इस्तेमाल करें। यहाँ पे देखिए जौ के कुछ दाने ऊपर आ गए, इसका मतलब ये बेकार दाने होते हैं तो इन्हें आप निकाल लीजिए, क्योंकि ये अंदर से इसमें कुछ कीड़े या कुछ भी हो सकते हैं तो ये ऊपर आ जाते हैं, तो इसलिए इसे धुलना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और फ्रेंड्स, अभी आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे कि हम जो मार्केट से आटा खरीद के खाते हैं, पता नहीं वो इतने सफाई से बनाया जाता है या नहीं। तो यहाँ पे मैंने जौ को भी छत पे फैला दिया है, मक्का ले लिया है। मक्का को धुलना तो बहुत ईजी है, ये बहुत जल्दी बहुत ही आसानी से धुल जाता है। तो यहाँ पे भी मैंने जालीदार बर्तन का इस्तेमाल करके मक्के को साफ कर लिया है। साथ ही मैंने इसे मक्के को यहाँ पे धूप में फैला दिया है। अब मैं यहाँ पे नेक्स्ट जो है वो चने धुल रही हूँ। चने को भी धुलना बहुत ही इजी है, क्योंकि इसमें जो भी बड़े पार्टिकल्स होते हैं वो आसानी से अलग हो जाते हैं। अब यहाँ पे मैंने चने को भी फैला दिया है धूप में। और फ्रेंड्स, ये अब मैं इन्हें एक एक करके सारे धुल के फैलाते जाऊंगी। तो फैलाने के बाद आप इसे कम से कम एक से दो दिन में धूप में रखें। और इसकी पहचान आप ऐसे कर लोगे कि जब आप इसे दांत से दबाओगे तो ये बिल्कुल आसानी से कट जाएगा। तो अगर ये ऐसा हो तो समझिए कि अभी आपका जो सारे अनाज है ये अच्छे से सूख चुके हैं। तो आप इन्हें किसी चक्की से आ, इसे पिसवा लें और पिसवाने के बाद से आप इसे किसी कंटेनर में भर के इस्तेमाल करें। फ्रेंड्स, जो रागी होती है, रागी को धुलना थोड़ा मुश्किल होता है, तो यहाँ पे मैं इसे डायरेक्टली धूप में फैला के और इस्तेमाल में ले लूँगी। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अभी यहाँ पे मैंने सारे जो अनाज है इन्हें एक साथ फैला दिया है और इन्हें सूखने के बाद हम इसे पिसा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अभी हमने Multigrain atta को पिसा के तैयार कर लिया है। और फ्रेंड्स, ये जो है ये खाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। फ्रेंड्स, अगर आपको इस वीडियो में बताई हुई बातें अच्छी लगी हों, आपको ज़रूरतमंद या फ़ायदेमंद लगी हों, तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। साथ ही चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसे।